मम्मी का वो स्ट्रगल था काफ़ी। मम्मी प्राइवेट स्कूल में टीचर थी। कोई बीडीओ था, कोई नायब तहसीलदार था, कोई ट्रेजरी ऑफिसर था तो मतलब लग रहा था यार मैं ही आया हूँ क्या पहले? मैं तो कुछ भी नहीं हूँ अभी। तो वही है कि सात आठ घंटा आपको ये वैसा नहीं है कि आप एक दिन पंद्रह घंटा पढ़ लें, आपका काम बन जाएगा।
हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु और स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज हमारे साथ Naman Pandey सर हैं। सर का सिलेक्शन UPPCS 2022 में हुआ है। तो आज के इस वीडियो में सर से इनकी जर्नी के बारे में जाने के साथ साथ इन्होंने अपनी तैयारी कैसे की, सब कुछ आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। बस आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा एंड चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हेलो सर, हमारे व्यूअर्स जो वीडियो देख रहे हैं हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद विभांशु।
सर हम आपके स्कूलिंग के बारे में जानना चाहेंगे कि आपकी बचपन से लेकर अभी तक की स्कूलिंग क्या रही है?
मेरा होम डिस्ट्रिक्ट गाजीपुर है तो क्लास ट्वेल्थ तक की स्कूलिंग मेरी वहीं से हुई है सीबीएसई बोर्ड से। एमजीआरपी पब्लिक स्कूल नाम था तो क्लास ट्वेल्थ दो हज़ार सिक्सटीन में टू थाउज़ेंड सिक्सटीन में मैंने पूरा किया। उसके बाद मैं यहाँ आ गया डीयू से ग्रेजुएशन किया मैंने।
बाद बस मतलब ग्रेजुएशन ही है या उसके बाद भी आगे डिग्री मतलब?
अभी मैं बीएड कर रहा हूँ बीएड फाइनल ईयर है मेरा।
और PCS की जर्नी में आपका कब आना हुआ, इसके लिए मोटिवेशन आपको कहाँ से मिला?
मोटिवेशन तो सर यही था कि मम्मी का वो स्ट्रगल था काफ़ी। मम्मी प्राइवेट स्कूल में टीचर थी तो लगता था कि ये सिचुएशन को जल्द से जल्द बदला जाए। तो फिर मोटिवेशन सबसे बड़ा तो वही था। और बाकी फिर जब मैं ट्वेल्थ का जब रिज़ल्ट आया था मेरा, उससे पहले ट्वेंटी फिफ्टीन वाला जो रिज़ल्ट आया था UPSC का तो फिर काफ़ी लाइमलाइट आया था उस रिज़ल्ट को लेके, टीना डाबी वाला मैम का जो रिज़ल्ट था। तो फिर मैंने सोचा था कि ग्रेजुएशन के बाद मैं सोचूँगा इस बारे में सिविल सर्विसेज में आने की। तो उसके बाद मतलब ग्रेजुएशन ट्वेंटी नाइनटीन में पूरा हुआ तो उसके बाद फिर एक साल बाद लॉकडाउन से मैंने शुरू कर दिया था तैयारी ट्वेंटी ट्वेंटी।
तो तब से जब जब आपका इंटर कंप्लीट हुआ तो उसके बाद ही आप यहाँ दिल्ली आ गए थे?
हाँ ट्वेंटी सिक्सटीन में मैं आ गया था डीयू में एडमिशन लेके।
तो कोचिंग वगैरह आपने इसके PCS के लिए की थी या फिर किस चीज़ की तैयारी साथ साथ में कर?
कोचिंग तो सर मैंने ऑप्शनल की ली थी, फिर बस सोशियोलॉजी की विकास रंजन सर से ली थी और जीएस तो मैंने खुद से किया था सिर्फ।
इसके अलावा ऑनलाइन सोर्सेज का भी आपने किस तरीके से यूज किया था सर?
ऑनलाइन सोर्सेज का जैसे यूट्यूब वीडियोस का करंट अफेयर्स के लिए यूज किया था बहुत ज़्यादा।
कहाँ से पढ़ते थे आप?
और करंट अफेयर के तो बहुत मल्टीपल सोर्सेज थे, स्टडी आईक्यू हो गया, फिर आपका एससीएस वाले हो गए, स्टडी फॉर सिविल सर्विस उनके पापा वीडियोस हो गए, फिर एक ही एस UPPCS होता है चैनल, तो बहुत सारे I S P C S पाठशाला है, बहुत सारे चैनल का मतलब मल्टीपल चीज़ों के लिए बहुत सारे चैनल को रेफर करता था। कोई एक चैनल वैसा नहीं था कि मतलब उस पर स्टिक किया था, बहुत ज़्यादा चैनल थे, बहुत ज़्यादा सोर्स थे यूट्यूब के लिए। बाकी बुक के लिए तो सिंगल सोर्स रहता था।
तो क्या PCS के लिए आपका अटेम्प्ट कौन सा था और मीडियम क्या रहा सर आपका?
टेक्निकली तो सेकेंड अटैम्प्ट था, बट सीरियसली फर्स्ट अटैम्प्ट था ये।
और मीडियम क्या रहा?
मीडियम इंग्लिश था, ऑप्शनल सोशियोलॉजी।
और जब आपने अपनी तैयारी की शुरुआत की तो आपने जीएस के लिए कोई कोचिंग नहीं ली थी?
नहीं, जीएस के लिए कोई कोचिंग नहीं ली।
तो आपने आ, किस तरीके से अपनी तैयारी स्टार्ट की, जैसे कि आपने एनसीईआरटी शुरुआत में रिफ़र की थी या किस तरीके से?
शुरू में तो बेसिक एनसीईआरटी पूरी की थी, आ, सारी नहीं पढ़ी थी मैंने। ज्योग्राफी की पढ़ी थी सिक्स टू ट्वेल्थ और हिस्ट्री की भी पढ़ी थी सिक्स टू ट्वेल्थ। पॉलिटी की मैंने नहीं पढ़ी थी एनसीईआरटी, इकोनॉमी की पढ़ी थी नाइन्थ टेंथ और इलेवेंथ की, ट्वेल्थ वाली नहीं पढ़ी थी, माइक्रो माइक्रो वाली।
बस एन सी आर टी तो यही की थी। उसके बाद जो स्टैंडर्ड बुक होती है लक्ष्मीकांत पॉलिटी के लिए, स्पेक्ट्रम मॉडर्न के लिए, और मुनाल सर का किया था मैंने इकोनॉमी के लिए, यही सब था बेसिक सोर्स।
और एथिक्स वगैरह के लिए क्या चीज़ें पढ़ी थी आपने?
एथिक्स के लिए तो सर मैंने वो खुद से ही किया था, एक लेक्सिकॉन वाली बुक आती है उससे एथिक्स का किया था, बाकी कुछ ऑनलाइन सोर्सेज से किया था, नेट से और यूट्यूब वीडियो से ही किया था एथिक्स को।
और यहाँ पर हिंदी का और एस्से का जो पार्ट होता है मेंस के एग्जाम की बात करें तो उसके लिए आपने कहाँ से कवर किया?
हाँ, हिंदी का मेरे लिए चैलेंजिंग था क्योंकि मेरा वैसा फर्स्ट अटैम्प्ट था और ज़्यादा हिंदी का नॉलेज था नहीं, और क्लास ट्वेल्थ के बाद हिंदी छूट भी गई थी। तो हिंदी के लिए भी मेरा यही था कि मतलब एक मैंने चैनल ज्वाइन किया था मेंस आंसर राइटिंग का, तो वहाँ हिंदी का वो लोग अच्छा मतलब क्वेश्चन देते थे मॉक, तो उससे हो जाता था हिंदी का। बाकी एक हरदेव बाहरी की बुक आती है हिंदी की, तो बेसिक सोर्स मेरा वही था। बाकी पी वाई क्यू से मैंने किया था ग्रामर वाला पोर्शन, जो उपसर्ग, प्रत्यय, विलोम और मुहावरे और ये सब जो आते हैं, शब्द के लिए अनेकार्थी शब्द के लिए एक शब्द जो आता है, ये सब मैंने वहाँ से किया था।
और जो निबंध वाला पार्ट होता है वो?
निबंध की तो देखिए तैयारी अलग से नहीं होती है। जीएस का अगर आपका पोर्शन सारा कंप्लीट है, जीएस वन टू थ्री फोर, तो फिर निबंध भी खुद से हो जाता है। बस उसके लिए आपको अलग से क्या करना होता है, जैसे कोई कोटेशन आपने पढ़ा, कोई पोएम पढ़ा, या फिर कोई बिग पर्सनालिटी है, कोई इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी, उनका कोई कोट है, वो सब आप एक डायरी बना सकते हैं या कुछ कहीं कलेक्ट कर सकते हैं, उसका आप यूज़ कर सकते हैं।
तो जो आप कोट्स वगैरह लिखते थे मतलब कहाँ से आप सर्च करते थे, या फिर जैसे कि हम ये जानना चाहेंगे जो आपका निबंध का पेपर होता है वो आप हिंदी लैंग्वेज में लिखते थे या इंग्लिश में?
इंग्लिश में मैंने सारे पेपर इंग्लिश में लिखे हैं, सिर्फ हिंदी का हिंदी में लिखा है।
और जो कोट्स वगैरह होती थी?
कोट्स वगैरह जैसे न्यूज़पेपर पढ़ा हूँ तो इंडियन एक्सप्रेस में उसके एडिटोरियल पेज पे एक ऊपर हमेशा कोट होता था, और वैसे ही कभी कुछ स्क्रॉल कर रहा हूँ नेट पे या यूट्यूब पे तो हमेशा कुछ ना कुछ दिख जाता था गूगल वगैरह पे, तो कुछ सिग्निफिकेंट दिख जाता था तो नोट कर लेता था। वैसे कुछ वैसा नहीं कि लग के अब चलो कोट ढूंढते हैं, वैसा कुछ भी नहीं किया था।
अच्छा, इसके लिए कोट्स वगैरह के लिए कोई बुक वगैरह भी स्पेशल आती है इसके लिए कि, कि सर्च करके धीरे धीरे करके?
बुक तो सर्च करके आप अगर पढ़ रहे हैं, इस जर्नी में हैं, तो आपको खुद मतलब वो आते जाएंगे। जैसे आप इन्वायरमेंट भी पढ़ रहे हैं तो कुछ इन्वायरमेंट भी किसने कुछ अच्छा बोला है तो वो आ जाएगा। जैसे गांधी पढ़े हैं तो उनके इतने सारे कोट हैं हिस्ट्री में या बाकी सब में, तो वो हर जगह यूज़ हो जाते हैं, तो वो कोट के लिए उतना नहीं परेशान होना, वो मिल जाता है।
अच्छा, स्पेशली हम आ, सबसे फर्स्ट टीचर जो होता है प्री एग्जाम का, तो उसके लिए आप आपने क्या खास स्ट्रेटजी फॉलो की थी?
प्री के लिए सर सबसे पहले तो ये था बेसिक सोर्स अपना कंप्लीट करिए, हिस्ट्री, पॉलिटी और साइंस टेक जो है, साइंस बेसिक साइंस आती है यहाँ तो, और करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, तीस पैंतीस क्वेश्चन आता है, तो ये सारा कंप्लीट करिए बेसिक सोर्स से। और घटना चक्र मैंने पढ़ी थी, सारी नहीं पढ़ी थी, सिर्फ साइंस की पढ़ी थी, उसमें बायोलॉजी वाला सेक्शन बहुत अच्छे से पढ़ा था और हिस्ट्री पढ़ा था, मेडिवल और एंशिएंट सेक्शन। मॉडर्न मैंने क्योंकि स्पेक्ट्रम से पढ़ा था तो घटना चक्र से मैंने मॉडर्न नहीं पढ़ा था, तो बस यही सोर्स था। और जो मैगजीन आती है आई दृष्टि वाली जो सब पढ़ते हैं वही किया था, बाकी यूट्यूब वीडियो से करंट को सप्लीमेंट किया था, बस यही था सोर्स।
तो मंथली मैगजीन वगैरह फॉलो करते
मंथली मैंने वो पढ़ा था ना विजन का मंथली मैगजीन, तो वैसा कुछ मंथली सिर्फ UPPCS के मतलब उसमें नहीं पढ़ा था मैंने टारगेट करके। और लास्ट में जो आई दृष्टि वाली आती है महीने एग्ज़ाम से बीस दिन पहले, तो बस वही पढ़ा था।
तो जब आप फर्स्ट अटेम्प्ट दे रहे थे PCS का तो उस समय क्या एक्साइटमेंट थी और अ, मतलब क्या उसमें चीज़ें हुई थी फर्स्ट अटेम्प्ट में?
फर्स्ट अटेम्प्ट में तो ऐसा था कि चलो भर देते हैं, मतलब just for the sake of experience वो दिया था और गए थे। मैं तो सेंटर आगरा दिया था, यहाँ से दिया था, तो ये भी था कि चलो घूम भी लेंगे तो। बट हाँ, एग्ज़ाम देने के बाद ये लगा कि एग्ज़ाम तो मतलब वैसा है कि अपने उसमें है कि जोन में है, पकड़ में है।
पकड़ में।
पहले बार में मेरे मतलब 110 वगैरह बन रहे थे शायद प्री में, तो मैं कहा यार थोड़ा सा और मेहनत कर दूंगा तो ये काफ़ी मतलब ऐसा एग्ज़ाम है कि हो सकता है। तो फिर नेक्स्ट टाइम मैंने अच्छे से किया।
तो मेंस देखने को मिला था फर्स्ट टाइम?
नहीं, फर्स्ट टाइम प्री ही नहीं हुआ था ना, क्योंकि 110 मार्क्स ही थे बस बन रहे थे कट ऑफ से, ये की से, तो मैंने उतना अच्छे से पढ़ा भी नहीं था फर्स्ट अटेम्प्ट में।
अच्छा अच्छा तो आप दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली में रहकर तैयारी करते हैं, बहुत सारे छात्र यहाँ रहते हैं, अपना स्ट्रगल करते हैं, तैयारी करते हैं, तो यहाँ के बारे में थोड़ा बताइए कि किस तरीके का माहौल है यहाँ का तैयारी करने का छात्रों का?
ये माहौल तो है यहाँ पे, मतलब मुखर्जी नगर एरिया हो गया, फिर ओल्ड राजेंद्र नगर हो गया, माहौल तो है पढ़ने का, बट माहौल से ही सब कुछ नहीं होता, पढ़ना अल्टीमेटली आपको ही है। कभी कभी माहौल निगेटिव भी काम करता है, लेकिन अगर आप अपना पॉजिटिव एटीट्यूड लेके आएँ, आपको अपना वाई क्लियर है कि आपको क्यों आना है, आपको क्यों करना है, तो फिर माहौल का इफेक्ट तो पड़ता है, लेकिन अगर आप माहौल ना भी हो तो अगर आप मोटिवेटेड हैं, आपका गोल क्लियर है, आपका वाई क्लियर है कि आपको क्यों करना है ये, तो फिर काम बन जाता है बस।
तो जब आप तैयारी में आए तो जैसे उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं, कभी-कभी कुछ चीज़ें नहीं समझ में आती है, सोचते हैं पता नहीं कहाँ से आके फंस गए, हम तैयारी करें क्या चीज़ें, तो ऐसा आपके साथ हुआ, तो जब आपके साथ हुआ तो आप उस समय अपने आप को कैसे मोटिवेट करते थे?
हाँ बिल्कुल। ऐसा होता है कभी कभी पढ़ते पढ़ते लगता है कि क्योंकि एक साल एक साल का पूरा साइकिल है, आप आज मेहनत कर रहे हैं तो आपको 10-12 महीने बाद जाकर रिजल्ट मिलेगा। और सबसे बड़ी चीज़ है कहीं भी आप फेल हुए किसी भी स्टेज तो फिर से शुरू करना है आपको।
बिल्कुल,
तो मोटिवेशन डीमोटिवेशन ये तो पार्ट है इसका, बट कभी कभी ऐसा होता है कि मोटिव डीमोटिवेटेड होता है तो दोस्तों से बात कर लीजिए, बाकी मैं फैमिली से तो डेली बात करता था और दोस्त से उनके साथ कहीं घूमने चला जाता था, तो फिर 2-3 दिन बाद मूड ठीक हो जाता था, वैसा कोई दिक्कत नहीं होता था।
अच्छा, हम यहाँ पर interview की बात करें तो interview में मतलब आपने उसके लिए कहीं गाइडेंस या तैयारी वगैरह की थी interview?
Interview के लिए मैंने मॉक दिए थे 2-3 जगह, और बाकी मैंने खुद अपना डीएफ अच्छे से प्रिपेयर किया था। Interview में लार्जली ऑप्शनल ओरिएंटेड था, सविता अग्रवाल मैम का बोर्ड था, तो ज़्यादा ऑप्शनल और जो सोसाइटी से रिलेटेड इशू चल रहे थे उसी पे मेरा interview था लार्जली।
तो जो आपने मॉक interview दिया था और उसके बाद जब आप बोर्ड में गए थे वहाँ रियल interview चल रहा था, तो दोनों में आपको क्या डिफरेंस लगे थे?
मॉक interview थोड़ा फैक्चुअल था मेरा एक दो जगह, और रियल जो interview था, वैसे तो बहुत लोग बोले थे कि फैक्चुअल हो रहा है काफ़ी interview, बट मेरा जो interview था बहुत एनालिटिकल था, एकदम फैक्चुअल क्वेश्चन मुझे जहाँ तक याद आ रहे हैं सिर्फ 2-3 क्वेश्चन मुझसे पूछे गए थे, बाकी सारे एनालिटिकल क्वेश्चन थे। सोशियोलॉजी पे मतलब आपका ओपिनियन सोसाइटी में जो चल रहा है, जैसे लिव इन रिलेशनशिप, डाइवोर्स हो गया और टाइप्स ऑफ मैरिज पूछे गए थे, तो एनालिटिकल था जो रियल interview था। और जो मॉक मैंने दिया था वो ज़्यादा फैक्चुअल था, बट एक्सपीरियंस के लिए बहुत सही था क्योंकि मेरा फर्स्ट था, फर्स्ट अटैम्प्ट था, फर्स्ट टाइम था, तो मुझे ज़रूरत थी कि मतलब नर्वसनेस अपनी कम की जाए और बाकी तो उसमें मॉक का बहुत हेल्प हुआ।
जब वहाँ पे आप रियल interview देने गए थे बोर्ड में तो मतलब किस तरीके का एक्साइटमेंट था, कि घबराहट हो रही थी या किस तरीके का?
घबराहट तो थी क्योंकि वहाँ जब मैं गया तो वहाँ देखा कि मतलब मोर देन एट्टी परसेंट जो कैंडिडेट थे सेलेक्टेड थे, कोई बीडीओ था, कोई नायब तहसीलदार था, कोई ट्रेजरी ऑफिसर था, तो मतलब लग रहा था यार मैं ही आया हूँ क्या पहले, <laughs> मैं तो कुछ भी नहीं हूँ अभी। तो लेकिन एंजाइटी थी थोड़ा और हमें बुलाया गया था एक बजे, मेरा interview शुरू हो गया था, मुझे लगता है शुरू होते होते पौने पाँच हो गया था, पाँच पचास पे मेरा interview शुरू हुआ, चार पचास पे, और चार दस पे, पाँच दस पे ख़त्म हुआ। बट अंदर जाने पे मतलब मैम थी सविता अग्रवाल मैम, वो एक दो बार स्माइल भी कर रही थी, मतलब मूड थोड़ा लाइट कर रही थी वो माहौल। बाकी भी मेंबर, एक मेंबर ने तो बहुत अच्छा हुआ उनके साथ एक्सपीरियंस। वो सारा मुझसे जीएस का पेपर ही पूछ रहे थे कि आपने मेंस में क्या क्या लिखा है, मतलब टॉपिक बताइए कि जीएस वन में आपने क्या क्या पढ़ा है, जीएस टू में क्या क्या पढ़ा है, थ्री में, फोर में, फिर ऑप्शनल में क्या क्या पढ़ा है। तो उन्होंने सिर्फ यही क्वेश्चन ही पूछा था मेरे से। बाकी तो interview का ओवरऑल एक्सपीरियंस मैं जितना डर रहा था उतना मतलब ठीक था, अच्छा लगा।
सर हम एक एक चीज़ आपसे जानना चाहें, जैसे आप interview दे के आए तो बहुत सारे छात्र जो तैयारी करें, मान लीजिए, क्योंकि तैयारी के पहले आपको प्रिपेयर करना होता है अपने आप को, जब आप तैयारी के फेज में रहते हैं तो आप कुछ सजेशन या सुझाव टिप्स देना चाहेंगे कि आप अपने तैयारी के दौरान ये ये चीज़ें फॉलो करें ताकि interview में जाके कोई दिक्कत ना हो।
Interview के लिए सबसे बड़ी बात है कि आपका जो आर्टिकुलेशन है पॉइंट्स का, जो आप कह रहे हैं उसमें सत्यता रखिए, उसमें झूठ मत बोलिए और ब्लफ मत कीजिए interview बोर्ड में, जो पूछा जाए उतना बताइए। सॉरी बोल सकते हैं आप कई बार, कोई दिक्कत नहीं, फैक्चुअल सवाल में एकदम अलाउड होता है कि सॉरी बोलिए। और बस यही होता है, अपने पर्सनालिटी को एक कॉन्फिडेंट पर्सनालिटी लेके वहाँ पे जाइए, स्माइल करते रहिए थोड़ा बहुत, बस हो जाता है काम। Interview के लिए बहुत ज़्यादा वैसा दिक्कत नहीं है, बस अगर आपका तैयारी अच्छी है, अगर आप एक अच्छी पर्सनालिटी कैरी कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस के साथ जा रहे हैं और कुछ वैसा ब्लंडर नहीं कर रहे हैं, कुछ अगर मान लीजिए कोई फैक्ट पूछा गया आपको नहीं पता है तो आप सॉरी बोल दीजिए यहाँ की गेस करने के लिए, आप गलत गेस नहीं कर सकते हैं। और गेस कर भी रहे हैं तो आप उनसे पहले अनुमति मांगिए कि सर क्या मैं गेस कर सकता हूँ, उसके बाद अगर वो अलाउ करते हैं तो फिर गेस करिए, ब्लाइंड गेस मत करिए, वो प्रीलिम्स नहीं है, ये ध्यान रखिए, बस interview हो जाएगा।
सर एक चीज़ हम जानना चाहेंगे कि आपका डेली रूटीन कैसा होता था, लाइक कितना घंटे पढ़ाई होती थी, किस तरीके से होती थी, क्या शेड्यूल रहता था?
डेली रूटीन मेरा वही था कि सात आठ घंटे पढ़ना है, उससे ज़्यादा मतलब मेरे से तो नहीं हो पाता था, कभी हो जाता था कभी कभी, जैसे प्रीलिम्स आया तो नौ दस घंटा खिंच गया कभी कभी, बट आठ से मतलब आठ घंटा एवरेज था एग्ज़ाम के टाइम।
अच्छा सब कहते हैं कि जो है पंद्रह से सोलह घंटा पढ़ना।
और अरे नहीं, वो आप एक दिन पढ़ सकते हैं, वो <laughs> एक्सटेंड करके आप खुश होके कि चलो आज मैं पंद्रह घंटा पढ़ा, लेकिन उसके बाद आप दो दिन नहीं पढ़ पाएंगे। ऐसा मैंने ट्राई किया एक आध बार, बट हुआ नहीं। और फिर तो वही है कि सात आठ घंटा आपको, ये वैसा नहीं है कि आप एक दिन पंद्रह घंटा पढ़ लें आपका काम बन जाएगा। आपको प्री से पहले अब जैसे तो तीन चार महीने आपको कंटिन्यूअसली वैसे पढ़ना है और पूरे साल तो प्रिपेयर करना ही है। तो जब एग्ज़ाम थोड़ा सा कम नज़दीक है तो आप थोड़ा सा लीनियंसी ले सकते हैं कि चलो थोड़ा कम पढ़ लिया फिर हो गया, बट एग्ज़ाम जब नज़दीक है तो फिर तो आपको कंटिन्यूअसली पढ़ना है सात आठ घंटा। लेकिन आप अगर ये सोचेंगे कि मैं पंद्रह घंटा एक दिन में पढ़ लूँ फिर मतलब हो जाएगा, तो फिर ये तो आप गलत रास्ते पे हैं फिर।
सर हमारे साथ बहुत सारे छात्र जुड़े हुए हैं, तो उनको आपका कोई सजेशन या सुझाव रहेगा कि अपनी तैयारी किस तरीके से आगे बढ़ाएं?
हाँ।
सजेशन यही रहेगा कि स्टेट का टॉप एग्ज़ाम है, आप सब कैपेबल हैं, जिन्होंने भी मतलब इस एग्ज़ाम में आने का सोचा है, जिनके पास एक मोटिवेशन है, सब अच्छे से तैयारी करिए और बेसिक जो सोर्स है उसको पढ़ते रहिए, मल्टीपल सोर्स मत यूज़ करिए, रिवाइज़ करिए बहुत ज़्यादा, प्रैक्टिस करिए, चाहे वो मेंस हो चाहे प्रीलिम्स हो, बहुत अच्छे से। और फिर आत्मविश्वास रखिए, अच्छे लोगों के साथ रहिए, अपना वैसा पीयर ग्रुप ढूंढिए जो आपके जैसे लोग हों, जो आपको मोटिवेट करें, वैसा फ्रेंड सर्किल बनाइए, बाकी पढ़ाई करते रहिए, हो जाएगा बस सिंपल।
सर, जैसे कि फ़ोन वगैरह का यूज करने से कुछ लोग बोलते हैं कि मतलब ज़्यादा यूज नहीं करना चाहिए जब आप अपनी तैयारी के फेज में होते हैं, तो आप इसको किस प्रकार से देखते हैं या फिर आप किस तरीके से यूज करते थे?
मेरा तो जैसे था कि मतलब मैंने कोई कट ऑफ नहीं किया था, मेरा सारा मतलब अभी भी एक्टिव है सारा अकाउंट, इंस्टाग्राम हो गया या व्हाट्सएप हो गया, वो बस कंट्रोल रहता है कि जितनी देर आप पढ़ाई करें उतनी देर उससे दूर रहिए। बाकी रिफ्रेशमेंट और रेजुविनेशन के लिए भी ज़रूरी है ये सब चीज़ें। बाकी जिसको बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, जैसे रील्स हो गया, शॉर्ट्स हो गया, तो वो ऐप अनइंस्टॉल कर सकता है। या बहुत ज़्यादा ऐप ब्लॉक के भी यूट्यूब का ऐप ब्लॉक करने का ऑप्शन होता है, प्ले स्टोर से बहुत सारे ऐप आते हैं जिससे आप फोकस मोड पे जा सकते हैं, तो आप वैसे भी कर सकते हैं। डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन कि किसको ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन फील हो रहा है। जिसको ज़्यादा हो रहा है उसको मतलब ज़्यादा करने की ज़रूरत है, और बहुत ज़्यादा हो रहा है तो फिर आप लैपटॉप या फिर वो ले लीजिए, मोबाइल अपना ऑफ कर दीजिए या दिन में एक दो बार खोलिए, तो बस।
Okay, thank you so much sir बात करने के लिए, और आपने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हमारे व्यूअर्स को प्रोवाइड की। आपको भविष्य के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं।
धन्यवाद विभांशु।
तो दोस्तों आप लोग को आज के video कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। यदि आप लोग का कोई सजेशन या सुझाव होता है तो वो भी आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। video अच्छा लगा video को लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।